नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले एनटीपीसी का Gk और देखते हैं आप अपने एनटीपीसी एग्जाम के लिए कितने तैयार हो। तो मैं कुल यहाँ पे 20 क्वेश्चंस कराने वाला हूँ। देखिए आपको 20 क्वेश्चंस में से कितना आता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट Question होने वाला है, तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ में बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहला Question कवर करते हैं। किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? Option number D Damodar. Damodar नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। चलिए अगला Question देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है, विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, 24 मार्च को। विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है फ्रेंड्स। चलिए अगला Question देखिए। अगला Question है तीन, तीसरा Question है फ्रेंड्स, वर्ष 2018 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार निम्न में से किसे मिला है? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा, डोना स्ट्रिकलैंड। चलिए अगला Question देखिए, Question नंबर फोर। अगला है फ्रेंड्स, नीतीश कुमार केंद्र सरकार में किस मंत्री पद पर नहीं रहे? आपको चार ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड्स, इनमें से चुनना है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, रक्षा मंत्री। नीतीश कुमार जो है केंद्र सरकार में रक्षा मंत्री के पद पर अभी तक नहीं रहे। चलिए अगला फ्रेंड्स है फ्रेंड्स, जब एक विद्युत बल्ब टूटता है तो बहुत तेज आवाज़ होती है, क्यों? इसका कारण क्या है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, बल्ब में निर्वात होता है, इसलिए जो है जब भी विद्युत बल्ब टूटता है तो बहुत तेज आवाज़ होती है। ठीक है, चलिए अगला Question देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है, निम्नलिखित वैज्ञानिक के द्वारा तड़ित चालक का आविष्कार किया गया था, यानी कि किस वैज्ञानिक के द्वारा जो है तड़ित चालक का आविष्कार किया गया था? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, बेंजामिन फ्रैंकलिन। ठीक है, चलिए अगला Question. अगला है फ्रेंड्स, विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश कौन सा है? Option number D Brazil. Brazil जो है फ्रेंड्स विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, साउथ पोल यानी कि दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा आंसर, एडमंड। चलिए फ्रेंड्स अगला है फ्रेंड्स, कुख्यात आतंकी मसूद अजहर निम्नलिखित में से किस आतंकी संगठन का सरगना है? इसका right answer option number B Jaish e Mohammed. Jaish e Mohammed आतंकी संगठन का सरगना है कौन फ्रेंड्स? मसूद अजहर। चलिए अगला है फ्रेंड्स Question, निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति ने नागरिकों के मूल कर्तव्य को 1976 में सम्मिलित करने की अनुशंसा की थी?
Option number D right answer होगा स्वर्ण सिंह समिति। चलिए अगला Question है फ्रेंड्स, भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, यहाँ से Question पूछे जाते हैं। Option number B right answer होगा उन्नीस सौ इक्यावन। उन्नीस सौ इक्यावन में जो है भारतीय संविधान में पहली बार संविधान में संशोधन किया गया था। चलिए अगला Question है फ्रेंड्स, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? Option number B right answer होगा बिंदुसार। बिंदुसार के जो है उत्तराधिकारी कौन थे? अशोक, यानी कि सम्राट अशोक। चलिए फ्रेंड्स अगला है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत धारा की इकाई है? Option number A ampere. Ampere जो फ्रेंड्स विद्युत धारा की इकाई है। चलिए अगला है फ्रेंड्स, हाइड्रोजन परऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? Hydrogen peroxide. Option number B right answer होगा H two O two. H two O two जो है इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स आपको बताना है जल का अनुसूत्र क्या होता है, जल का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा जल का फॉर्मूला। चलिए आगे देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है फ्रेंड्स, पाकिस्तान की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? बिल्कुल ईजी है, ऑप्शन नंबर सी इस्लामाबाद। चलिए नेक्स्ट Question देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, अप्रैल मई 2019 में हो रहे आम चुनाव के बाद कौन सी लोकसभा का गठन होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट है करंट के लिए। Option number C right answer होगा सत्तरवीं, ठीक है, सत्तरवीं जो है इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला Question देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है, गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर का 17 मार्च को निधन हो गया। मुख्यमंत्री बनने से पहले केंद्र सरकार में कौन से मंत्री थे? बहुत ही अच्छा Question है friends. Option number D right होगा रक्षा मंत्री के रूप में, ठीक है। चलिए अगला Question देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है, निम्नलिखित में से कौन भारत के उप प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा बी डी जत्ती। ये जो है भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में नहीं रहे हैं, बाकी ये तीनों जो है रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला Question देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है, रेडियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है? रेडियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है? Option number C pitchblende. Pitchblende जो है इसका राइट आंसर होगा। चलिए अंतिम Question देखते हैं फ्रेंड्स। अंतिम है, गैसों के दबाव को मापने के लिए कौन सा उपकरण जो है प्रयोग किया जाता है? यानी कि गैसों के दाब, दाब को मापने के लिए। तो इसका right answer option number C manometer. गैसों के दबाव को मापने के लिए जो है मैनोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस कराया जो कि आपको NTPC group D exam यानी कि सभी एग्जाम के लिए आपको बहुत ही हेल्पफुल होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही आप बताइएगा कि आपका इस यह वीडियो में आपका कितना राइट हुआ, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।